चैशी राम, खलवंदना अब मैं सच्चे बाव से दुश्टों को प्रणाम करता हूं जो बीना ही प्रियोजन अपना हित करने वाले के भी प्रतिकूल अचर्ण करते हैं दूसरों के हित की हानी ही जिन की दृष्टी में लाब है जिनको दूसरों के उजड जाने में हर्स और बसने में विशाद होता है जो हरी और हर के यस रूपी पुरुनिमा के चंद्रमा के लिए राहू के समान है अर्थात जहां कहीं बगवान विश्णू या शंकर के यश का वर्णन होता है उसी में वे बादा देते हैं और दूसरों की बुराई करने से सस्तर बाहू के समान वीर हैं जो दूसरों के दोसों को हजार आखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी गी के लिए जिनका मन मक्खी के समान है अर्थात जिस परकार मक्खी गी में गिर कर उसे खराब कर देती है और स्वैम भी मर जाती है उसी परकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हानी करके भी बिगाड़ देते हैं जो तेज दूसरों को जलाने वाले ताप में अगनी और क्रोध में यमराज के समान है पाप और अवगुन रूपी दन में कुबेर के समान दनी है जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतू पुछल तारे के समान है और जिनके कुम्ब करण की तरह सोते रहने में ही बलाई है जैसे ओले खेती कनास करके आप भी गल जाते हैं वैसे ही वे दूशरों का काम बिगाडने के लिए अपना स्रीर तक छोड़ देते हैं मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेस जी के शमान समझ कर परणाम करता हूं जो प्राए दोसों का हजार मुखों से प्रितू जिनोंने बगवान का यस सुनने के लिए दस हजार कान मांगे थे के समान जानकर परणाम करता हूं जो दस हजार कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं और फिर इंदर के समान मानकर उनकी विने करता हूं जिनको सुरा मदिरानी की और हितकारी मालूम देती है इंद्र के लिए भी सुरानिक अर्थात देवताओं की शेना हित कारी है जिन कोकटोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है और हजार आँखों से दूसरों के दोसों को देखते हैं दुष्टो की यह रिती है की वे उदासिन, शत्रू, अत्वा, मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विन्य करता हूं मैंने अपनी और से विन्ती की है प्रंतु वे अपनी और से कभी नहीं चुकेंगे कभी को बड़े प्रेम से पालिये प्रंतु वे क्या कभी मास के त्यागी हो सकते हैं जैशिर्राम